वटकप में हैदराबादी बिर्यानी की च्छा काफी हो रही है। पाकिस्तानी टीम के खलाडियों ने बिर्यानी का आनंद भी उठाया। है। हैदराबाद में पाकिस्तान और नीदरलैंड के बीच मुकाबला चल रहा है। इस बीच वसेम अकरम ने श्वेब मलिक के साथ सानिय मिर्जा की श्वेब मलिक के साथ हुई है। इस वजह से अकरम ने कहा कि हैदराबाद की बिर्यानी के बारे में मलिक को जादा पता है। हस्ते हुए उन्होंने कहा लेकिन सानिय मिर्जा का नाम नहीं लिया। इसके बाद अकरम ने करांची और हैदराबाद की बिर्य भारत में मेरे दोस्तों निराश मत होना मैं सेच कह रहा हूं कराची की बिर्यानी से इसका कोई मुकाबला नहीं है आकरम ने आगे कहा कि मैंने हैदरबाद की बिर्यानी खाई है यह सूखी होती है यह पुलाव जैसी लगती है जिसमें चावल में रंग होता है इसके अलावा इसमें चिकन या फिर मटन डाला हुआ होता है इसके बाद पाक से मलक बोलते हैं कि हैदरबाद की बिरियानी में मसाला नीचे होता है और चावल इसके उपर डाले होते हैं इसे पहले बाबाराजम की कप्तानी वाली पाकस्तानी टीम हैदराबाद में बिर्यानी का स्वाद चखने के लिए एक रेस्टरोन में गई थी तस्वीरे भी सामने आई थी इसके अलावा होटेल में भी श्रायद उनको बिर्यानी खाने का मौका दिश्रत रूप से मिला था बाबाराजम ने एक बयान में का कि भारत में उनका खास ध्यान रखा गया है और सभी खिलाडिस का लुपत उठा रहे हैं श्रादाप खान ने भी बिर्यानी का मज़ा उठाने की बात कही उन्होंने मज़ाक में ये भी कहा कि अभ्यास मैच में खराब फिल्डिंग के कारण बिर्यानी ही है वंडे वर्ड कब दोह मज़ाद 23 में पाकस्तान की टीम का पहला मैच नीदरलेंड के साथ हो रहा है और इस मैच में नीदरलेंड ने टौस जीट कर पहले गेंदबाजी का फैसला किया है नीदर डैन के फैसला इस मैच में बिलकुल सही साबित हुआ। हैदराबाद में इस टीम ने पाकस्तान के खिलाफ वेतरीन शुरुआत करने में सफलता हासिल की। डच के इंदबाजों ने पाकस्तान के तीन शेश बल्लेबाजों को इस मैच में बिलकुल ही नहीं चल ले दि थी बाबाराजम वंडे वर्ड कप 2023 के शुरू होने से ठीक पहले अभ्यास मैचों के दौरान काफी ले में दिखे थे और पहले अभ्यास मैच में उन्होंने न्यूजिलैंड के खिलाफ 80 रन जबकी आस्ट्रेलिया के खिलाफ 90 रन की पारी खेली इसके बाद वे जैसे ही पह कॉलिन एकर्मन के गेंद पर अपना कैच शाकिव जुल्फिकार को थमा बैठे इस मैच में बाबर आजम तीसरे नंबर पर तब बल्लेबाजी करने आये जब पाकिस्तान की टीम ने सिर्फ 15 रन पर अपना विकट फकरजमा के रूप में घवा दिया फकरजमा ने 15 गेंदो पर दो चौके की मदद से 15 रनों की पारी खेल कर आउट हो गए इसके बाद बाबर आजम पांच रन पर आउट हो गए और पाकिस्तान ने अपने पहले तीन विकेट यानि कि इस टीम के तीन शेश वल्लेबास सिर्फ 34 रन पर ही आउट हो गए